subscribe to RPS tutorial and press the bell icon for more updated videos now see this is the question no.1 जो की question no.1 हम लोग ने लिया instrumentation engineering में जो की question आपको पुछा गया था gate 2019 में now question में बोला कहागा A 3x3 matrix has eigenvalues 1, 2, 5 find the determinant जो के अभी gate 2019 जो के आपको exam हुआ था उसमें आपको ये question पुछा गया था instrumentation engineering में question बहुत easy है one marks के लिए आपको question exam में पूछा गया था जो कि में जो कोशन मिला instrumentation engineering में मैं यहाँ पर solve कर रहा हूँ option मुझे मिला नहीं है question मिला तो question को हम लोग यहाँ पर solve करेंगे जब भी gate के official website में question paper आएगा जो भी question बचा रहेगा हम लोग और भी solve करेंगे तो तब तक के लिए हम लोग देखके question number 1 जो की question यहाँ पर given क्या है यहाँ लोग step by step यहाँ से solve करेंगे और लम्रा 1 लम्रा 2 लम्रा 3 का value given है हमें determinant find करना है जैसे कि हमें पता है कि जभी भी आपको एक eigen values मिलता है अगर आपको given है अगर आपको given है तो हम determinant कैसे find करेंगे कुछ नहीं करेंगे simply उसका क्या करेंगे product लेंगे जो भी आपको eigen values given है उसका हम लोग product करेंगे तो product में जो भी value मिलेगा वही होता है आपका determinant that is 1 into 2 into 5 that is 5 to 10 तो 10 is your answer जोकि 2019 में आपको यह question पूछा गया था आपको determinant find करने के लिए आपको बोला गया था तो बहुत ही shortcut question था जोकि determinant के लिए हम लोग क्या करेंगे जो भी eigen values given है उसका हम लोग product लेंगे तो उसका क्या होगा determinant तो determinant of a क्या मिल जाएगा आपको यहां से 10 I hope कि आपको यह question समझ में आया होगा जोकि बहुत easy question आपको बूछा गया था तो बहुत रिक्की था जिसे भी properties पाता रागा आइगन विलिस और आइगन वेक्टर गा तो इस question को easily solve कर लिया होगा right now हम लोग देखेंगे question no.2